तुमी बगताहाद पाच शटकन चे सामने असुन चुकिला माफी नाही है एक चुक घोड़ चुक आणि इस परदे तुन तुमी भाहरवाल कारण बाद पद्धती ची इस परदा है शाकली पद्धती नाही है आमचे दोनी पंच मैदान अमधे पोसलेत अमित गोलतकर यास परिसरात ले ख्याड़ है बांडूप कांजूर परिसरात मतला कि अमित गोलतकर बंटी कामली त्यास प्रवने करूना कर कोटियन शेकर अंबेर कर हेमंद गायकवाड वैशाल अंगने अशे बरपूर ख्याड़ूंची नाव अपला डोला समोर यहतात विक्रोली, कांजूर, भांडूप, नाहूर अनी मुलून जर मुलून कड़े गेलो तर सुनी लिंदूलकर जयांचा आज एक बव्य सतकार संध्यकली होना रहे राहूल 11 सा पाठी सा कना लेफ्टाम बोलिंग संसेशन सुनी लिंदूलकर यहाचा आज संध्यकली सतकार है सुराज आजगाव कर विनोत केनी अशे सर्वल लेजेंडरी संजे खामकर अशे मोटे ख्याड़ू यहंचा आज आज आपन सतकार करना रहोत दोन उदेवन मुख ख्याड़ू यहंचा सुद्धा आपन सतकार करना रहोत आणी याचा पूरुना कॉडिनेशन आज आपन गिले एक महिने पहता होत करूना कर कोटियन दर वर्शी स्पर दायोजित करतात त्यांसे चीरंजिव तनूश कोटियन आत्ताच उपविजेता असलेला मुंबाई सा रंजी ट्रोफी संगात लेते सदस्य आहेत आणी आपला साथी अभिमाना ची गोश्टाया करूना कर कोटियन स्वता युनाटेट इंडिया अशोरंस साथी खेललेत पैयाडे साथी खेलले विक्रोलियन्स चे ते आधार स्थंब खेललेत राहूल 11 साथी भरपूर वर्षा खेललेत करूना कर कोटियन आणी इतेज याज मेदनावर क्रिकेट प्रशिक्षन तेंचा मार्फत केलल जाते आणी आ वर्षी सहा खेलूंची मुंबई क्रिकेट असोसियेशन चा समर केम साथी निवड जाली ये सुदापला साथी आनन्दाची भाब है दूसरे आमचे मित्राच चंदरकान शिंदे चंदरकान शिंदे यांसा सुदाइक वैसिस्ट आए राहूल 11 परण या संगाची ये संगनाएक मालाजर कोणी विचार लखी चंदरकान शिंदे ना कदी तूमी बस्ताना बगित लएगा तर मी मने ना मैदान वरता चंदरला मी कदी बस्ताना बगित लए नाई चंदरा ने मी उबास्तो मंढ्याग दी MTCHA स्पर्दा जरी असली सकली साथ वजले पासून रात्री स्पर्दा संपे परंत चंदरकान शिंदे गप्प बसत नहीं आणि ये त्यांसा एक मोटा गुंधर्मा है आणि गिली कित्तेक वर्ष करूनाकर कोटियन अनी चंदरकान शिंदे ही जी जोड गोली आहे याने एका पेक्षा एक भारी चशक आपले समुर दिले पाउसली स्पर्दा असो क्रिकॉन असो विकार हरता चशक असो जबर्दस्त आयोजन आपन बगताले ले होत आणि आज करूनाकर कोटियन ला सुदा अभिमान वाटिल कान तनुष कोटियन ने जी उन्ची गाठले ले ले है ते तुमा आमा सरुव इस्चान दे मुंबई करन साथी मुंबई करन साथी आनंदाची बाब है तर उजवी डावी जोडी मैदान मदे उतर ले लिया है और आणि आथा सामना दा कुटलाइक शड़ी सुरुवात ओना रहे छोटी शी टीम मिटिंग जाले नंदर आता क्याड़ू मैदान मदे उतर दे ओमसाई बंडरा चे एक राखिया उख्याड़ू नी कमेंटरी बॉक्स मदे या प्लीज ओमसाई बंडरा रहीम बाबा याना सुदे दुमी बगता तेक मोठा क्याड़ू बाबा चिनमय कदम आणि श्रेयस कदम है अशे दोन बंदू आत बैंडरा चे जानि नाव कमोला चिनमय कदम श्रेयस कदम ला जेवा आमी विचारला तुजा याशाचा गमक काया तत्तो माला बरपूर वेला तेने सांगित लाकी कामा वरन घरी आले नंतर रातरी स्ट्रीत लायट हाथ कोल्गेट में लाजाचा तेकल अवर चिनमय जबकाiben के माला प्रक्टिस हाएचा अनि मी त्या ला प्रक्टिस दिया हाएच अनि अस कदम बांधवा नी जे कृकेट मदे नाव कमावले ते फक्त आणि फक्त आपलाया कुवत वर आणि त्याना नितिन जंगम सारका एक मित्र भेटला मैंटार भेटला गाइड भेटला जाने तेन चातले क्रिकेट चे सुप्त गोण ओडखले आणि त्याना मर्गदर्शन के लाणि आज बैंडरा परिश्रातले हे दोन मोठे क्य चीनमय जरी व्यावसाई क्रिकेट मोठे लेवल ला जास्ता खेलत नहीं या सद्ध्या परंदू त्याचा कड़े सुद्धा जो स्ट्रोक पले आहे बगने सारका आहे अनि श्रेयस कदम एक मोठनाव है सद्ध्या भारतिय क्रिकेट मदल ओमसाई बैंडरा संग मतला की बरपूर मोट मोटे क्याडू निया संगाचा प्रतीदित वकेल शक्ती चशक्ट जो माक्चा जला त्याद जबर्दस्त प्रदर्शन राहे लोगत या संगाचा अनि तद बरपूर टेनिस बॉल क्रिकेट चा स्पर्दा मना रबर बल क्रिकेट चा स्पर्दा मना ओमसाई बैंडरा हा संग भरपूर वर्श खेल दाले सद्ध्या फॉर्म मदे असलेला काई संगान मदे जर भगायचा जालता निलेश्या दादा भिंताडे धनकवडी हा संग सुद्धा चांगल खेलतो है विक्रोलियंस ने आपनी सात्यत था ठेवलिया है सेमी फाइनल परंद विक्रोलियंस पोस्तादाच सेंडी स्पी हा संगाने सुद्धा खुब मोटी मजल मारलेलिया गिल्या पाच वर्षा मदे हा संग मुंबाई करांचा असल संग उमेश 11 मतला कि उमेश कुले मेंचे डॉक्टर खाडे मना कि वा अडवकेट डॉक्टर साजिन पाटिल साहिब यांचा क्रिकेट पंडित या आवने सुद्धा ते बर्पूर वर्षा खेलता है उमेश 11 मुमर 11 याना सुद्धा विसरुन चालनाना है मुंबाईत लेक डादा संग अथ्ता ज्या संगाने ट्राइडन न्यू मुंबाई चानावने सुप्रीमों चशक पटकावला तर शे बर्पूर संगा है आपन ते विशेए बोलुया फिरोशेक या संगाचे संगानाये काई जैस्वा था पॉइंट वर जाता है अजीत मोहिते साथी आणी पहले शटक अथा सुरू अना रहे पहले शटक यहोने था जुनायद आपन बगदाद विक्रूलियंस स्पोर्ट्स क्लब तरफे आयोजेत विक्रूलियंस ची पावसाली रबर बॉल क्रिकेट स्पर्दा रेहान खान याना तुमी बगदाहत सांता क्रूस कोतवाडी मदे जाउन जर तुमी विचल रेहान खान त लोकत्यांचा घरी गेउन जादिल तुम्हाला एवडा पॉपिलर है रेहान जबर्दस भन्नाट पेस असलेला मैन विद गोल्ड नाम याना तुम्हाला सुद्धादुमी बगणाराहत परंदु यावडलला अजीत मोहिते आक्षन मदे दुसरा बाजुला योगिश्प बवार उजवी डावी जोडी आनी जुनेद एक भला मोठा रनप गेद उजवी आताने ओर्द विगेट पहिला चेंडू आखुट टपेशा त्या चेंडूला स्वाइप केले अजीत मोहिते यानी पुल केले जमीनी लगत मारने तालेला हा पुल्चा फटका शास्त्रोक्त पद्धतीचा आणी दोन धावा ने शुरुवात करतो है तो अजीत मोहिते गेला एक वर्षाद अजीत मोहिते चा फॉर्मसुदा चांगल राहिले त्याचे गुरू सतीश धुले यहांची आपलाला नक्की अजीत मोहिते गुरू सतीश धुले फायर ब्रांड बैटर होता शिन्राइ टोयता मना अम्रित 11 मुम्रा मना अचा बलाट्य संगास जने प्रतीध वखिला अजीत मोहिते जा गुरू सतीश धुले त्याचे सार्किस अक्रमक फलंदाजी जिशाहिली आता बैची कड़ा परियंता यहना रा हीटिंग दर रिप केज जयाला मतला जाते अशाहा चेंडू होता लेधर बॉल क्रिकेट मदला अस्त्रा अनी यस्टी रक्षा काने कुठली चुक के लेल नाई है रवी विश्वकरम यानि हा जेल टिपला है एक उन्चा उडी मारली अगदी फुटबाल चा गोल्की पर सारकी अनी सुन्दर जेल टिपना तालेला है स्रुवत महत्वास मंजे जुनेच ची लाइन अनी लेंथ हे खूप महत्वाची होती भागपादला अजीत मोहितिला खेलना साडी आणी जवडपास चाती चाउंची परंत एनेरा चेंडूला खेलना जुनेच साथी बगाद जवडपास बाविस याडची पीचायनी एकोडिस ते विशावा याडवर तो उबाए रवी विश्वकर्मा चिनमाय कदम यांचा चेरवरती एक आस्य बगला मिलते पैलत्स यश्मलाल आणी अनी अनी नवीन फलंदाज रवी सोलंकी पावसली रबर क्रिकेट मतला हा एक अन्मूल हीरा है रवी सोलंकी कमाक्षी राइगण हा संग केलतो है फलंदाजी करतो है फलंदाजी करतो है गोलंदाजी करतो है ओम्साई बैंडरा नाने पिक जिंक्ले नंतर ओम्साई बैंडरा ने कामाक्षी रायगड संगला प्रतम फलंद्याजी साथी आमंत्रित के ले यावलेल आखुट पेशा चिंडू आणि रवी आले आले आज आपली चुनुक दाखवन देतो है जबर्दस्त पंच पुल के ले लहां अफलातुन शटकार रवी मंजे सूरिय आकाशा सूरिय तड़पतो है जमीनी वर रवी सोलंगी नावचा सूरिय तड़पतो है आणि जणुकाई जमीनी चा सूरिय ने आकाशातला सूरिय ला नमस्कार केला तो शटकार मारत दर्जेदार फटका होता आणि पहला शटकार आच्चा दिवसादला दाव संग्या अथा बैच्ची कड़गे उन चेंडु जातो है लॉंग्स्टप चा परिचरा मदे घास कूप असलिया काईनाने चेंडु सीमारेश्य परंद पोस्णार नाइयत रहीम बाबायांचा थ्रोईय तो आणि तो वर दोन दाव पुरुणा करतो है रवी सोलंगी आठ वर पुस्तो है निद्याच संग दाहा वर दाद अवै गड़ी बाद बाद रुनारा फ्रंदास अजीत मोहिते दोन दावन वर बाद जाला पेलच चेंडु वर त्याने पुल्सा पटका मारला होता मात्रत तन नंदर यस्टन चा मागे रवी विश्व कर्मानी जयंच चेंडु आता सा हुक्च पटका देखनासा पटका आणी हा दमदार सवकार रवी सोलंकीला सूरगवसला है अकुट टपेचे चेंडु तयला आवड़ दाद अणी जनु का जुनेच्चे अकुट टपेचे चेंडु त्याच्चा साथी सकाल सा नाश्टा है शटकार उपम हाँ पोहा अनी शीरा होता अग्दी आरामात खेलतो रवी सोलंकी कमक्षी संगासादी दाउसंगे जली आता चौधा एक चौवकार एक शटकर अनी शी वादली खेली दाखाऊतो रवी सोलंकी चांगला स्टांच आनी हैंडाई कोडिनेशन बगने सरक होता दोनी फटके अन्वर यावलेल अपरकट माराचा प्रयातन होता व्यवस्ती दिता चेंडूला टाइम करूशकले नवते परंदू प्लेश्मेंट अशी ठेवली है काण वेगाचा उप्योक्यला जुनेट चा आनी एक दाउ पुरूना करतो है रवी सोलंकी दाउ संगे जली पंद्रा आनी एक गड़ी बाद जाला है पाचपाच शटकांचे जटपट सामने कंपलसरी चेज आहे खेड उनसादी रीवीउ नाई है पंचा न पाईजे तेवड़े मली रीवीउ घ्योँ शकताथ अशे काई नियमा हैत काल यास परदेला सुरुवाज जाली आनी नरेश बिरला 11 कल्यां यास अंगाने अंतीम फेरी गाटली चार सामने जिंकले लागो पाट आणी जागा बनुवली आन्तीम सामने मदे मंजे द्यांच एक परितोशिक पक्का है यास परदेला सड़ल हसते मदद करणारे आमचे सरुवा पुरस करते आंचे सुधामी आबर्या होत विक्रोलियन्स एक मोठा नाव आयमित्रा नो आईशी आनी नौ अच्चा दशक आतले काई ख्याडू जेवा आपलला आठाव दाद आज विक्रोलियन्स नाव गितले वर 10.25 अले ती पंद्रा 15 फॉर दी लौस उफ वन विक्रोलियन्स मतला कि अमोल मात्री ची आठ्वन अलेशिवा है आपन पुडे जाव शकतना है आज गेली तीरा थी 14 वर्ष विक्रोलियन्स ना जेंडा पुरुन भारत बरात ग्योन पुडे चालना आमोल मात्रे ग्रेटर मुंबई टैनिस क्रिगेट असोसियेशन चा तो अध्यक्षा है आणि जाप पद्धती ने तो काम करतो विक्रोलियन्स संगा सटी एस उद्धा स्तुत्य अशी कामगिरी रमेश सर्मा आणि चंद्रकान चिंदे सार्ख्या दोन अईतियासिक करणधारा चा नेत्रूत्व अमदे खेलना रा असा हा एकमेव ख्याडू आज नववच्चा दशकातले जे काई ख्याडू सक्रियत त्यात रुषिकेश वईद्य अमोल मात्रे या ख्याडून सनाव आवर्जून घ्यावल अगेल जी आजून फिटा भरत लोहार आज 40 प्लस क्रिकेट सुद्धा सुजलाम सुफलाम जाले याणि त्याच्या माध्यमातून आपन भरपूर क्रिकेट पटू पातो है साजीत लाला यहना आपन काई दिवसा अगोदर पाहिला गोडबंदर चशक मदे नेतिन जंगम 40 प्लस मद आलेथ सचिन कदम आलेथ मनजे ही खाडू अथा 40 प्लस सुद्धा ओल इंडिया उपन्स परदा बरपूर ठीकानी कीवात यहनचे एक विगळा हाफ असतो मातर इते चंदरकान चिंदे आंचा पहिला पास तुन स्टेशन वाइस क्रिकेट आपनाला इंप्रूव कराएचे आणि मनुनन काल सोला संगा आपन पाहिले आणि सोला संगा दुन नरेश बिरला 11 कल्यान या संगाने अंधीम सामनात प्रवेश केला है एक कल्पक का अशी स्पर्दा जुलेत चा पहले शटक संप्ले आनंत रात नवीन शटक यह उन ये तो ये रेहान खान आत्ता सांदकरूस खोतवाडी ये थे स्पर्दे मदे पारितोशिक पटकावना रा असा रेहान खान मुंबई क्रिकेट स्टार्स परदे मदे सुद्धा जबर्दस गोलंदाजी आपन बगिदली होती जिमी नाटेकर मना अभिशेक मारूती माने मना रेहान खान मना हे काई गोलंदाज मुंबई क्रिकेट स्टार्स मदे जडक लेले आशे गोलंदाज चोटर नवबार रवी सोलंगी परदेखदा ब्रेड एंड बटर शॉट मस्का मार के हाँ गगन भेदी शटकार रवी सोलंगी ला अखुत पैसा चेंडू तुमी करूड शकत ना है पईला चेंडू अधा लूस्नर बॉल आणी चेंडू केले ओवर पाय बरोबर लैंड जालन अधा कान तीदे ओला आउट फिल्ड है मात्र रवी सोलंगी ला फरक पड़त ना है अकुट अपैसा चेंडू जर आला तर त्याला मी मसका चसका देत शटकार घेनार मंजे सकाली उपमा शीरा पोहाणी ब्रेड बटर जाले आता फक्त चाप अन राहिला है रवी सोलंगी आंसा जाप पत्ततीने खड़तो है दोन शटकार एक सवकारा निशी आता संगला पोशवले 21 यदाव संगेवर रियान आंसा पुडिल चेंडू बाक्ची कड़ा होती बहुत एक चेंडू सातो है रवी विश्व कर्मा चाप डावया बाजूने आनि दोन दावर रवी सोलंगी हे पूर्ण करता है कल्यानी गोरपड़े आनि अमित गोलत कर सांगता है द्रियान खा देना तुम्ही ओवर चा बाउंसर के लेला है यावलेला सुद्दा बागा पूल्चे फटके अगदी आरामात खेलतो है रवी सोलंगी आनि अश्या पद्दत इने जर तुम्ही रवी सोलंगीला अखुट अपचे चेंडू करत गेलात तरमा काई खरना है कोंडूसका ट्राविल ची बस मुंबई पूनेला जाउन दाव संक्या पंचुविस जवड पास तीन ते चार पूल्चे फटके पूलानी हुक्सा बाच्छा आत्त परिंत सरुव धाव तेनी ओन साइड लगेलेद परतेक दाओं चा दिशे ने खेलतो है वाइडिश फाइनलेक चा दिशे ने धाव पुरुन न करतो है तो रविश सोलंकी यानी आच्चा दिवसात पहलान दा योगेश पावरला स्ट्राइक बेट्टे है दाओं सेंगे जाले सवीस दाओं चेंडू नंदर त्याला स्ट्राइक बेटले है सचिन तेंडूलकर यांची तेंडूलकर मिडल सेक्स ग्लोबल अकेडेमी चाहां क्षेत्रक्षका जा कोच आहे मागी शन्वर रिवारी यास मैदनावर दो नर्थशतक अनि एक्षे पंचेलिस दावा कुटत्थ मैन अब दे टूर्नमेंट योगेश पावार वाइचेंडू सत्ताविस दावा 27 for one पहला गड़ी दोन वर बाद जालेला पंच्विस दावंची भागिदारी योगेश पावार रा वाद शॉट अच्छा दिवसातला सर्वत कुष्ट फटका जसा आला तसा बाहर पाटूंदिला टचंगो शॉट योगेश पावार सा हैंड आई कोडिनेशन दाखोंदेते तो किती जबर्दस फ़ाम मदे आहे गोईंग थ्रू अ परपल पाच इन इस लाइफ असा अपन मनुशक्तों इंग्रजी मदे आणि हा उतकुरुष्टा सशटकार आणि दाव संग्याव तित्तिस वर पोस्ती है उजवी डावी जोडी काम करते रवी सोलंकी योगिश पवार रेहान खान येंचा पूडिल चेंडू परतिक्दा ओंचा दिशने खेलाचा प्रहत्न पाईची ची अपील मात्रा फेटालून लावलिये गुलत करानी आणि लेक बाईचा आईश्यारा याच बरोबर रेहान खान आपला शटक संपवता है पहले दोन शटक जाहे ते नक्की तामाक्षी राइगड या संगागड गिलिले है दाव संगे दले दी चावतीस पहला शटकात पंदरा दुसरा शटकात एकोनिस मंजेस एकोनिस दावजे आले त्यापई की एक लेकबाय होता अठ्रा दावा गुलन दाजरी खर्च केलेद यास परदेश प्रधम पारितोशेग एक लाख रुपय आनी भव्यदिवे चशक दुदिये पारितोशेग 15,000 रुपया नी भव्यदिवे चशक उतकुष्ठ फलंदास गोलन्दास केत्रक्षा का साथी प्रत्य की 2000 रुपय चशक मालीक अविरला 5000 रुपय चशक अशे भरपुरु बक्षिसायद, man of the match, चापारितोशिक सुद्धा है, योगेश पवार, सारके बगा स्ट्रेचिंग एक्सराइज करता है, यह खूप महत वाज़ा असते है, असे है, चापारिक प्रकार्च फिटनेसी चापाज, यह खूप महत वाज़ा आच करोई आणि मनुनास तुभी भगतात के भरपूर वेला टेस्ट क्रिकेट मदे टी ट्वेंटी किमा वंडे मदे मैच चा दिवशी सकाली भरपूर ख्याडू मैच फिट नसल्या काड़नाने बाहर बसतात। जुनेद्यांजा नमीन शटकाच प्रारंबा होता है उस व्यातने राउंड विकेट डावखुरे योगेश पवर साधी पहला शटका मदे विकेट मिडवली होती आपले गोलंद्याजी जोरावर रवी विश्व करमाचे हातात जेल बात केलो होता अजित मुहिते याना दोन ओवर पिचेंडू अणि ट्याचेंडूला लॉफ्ट के ले मिडविकेट चा दिशने एक दाव पुरूना करतो है योगेश पवार और ओवर्थ्रों ची एक दाव मात्रहे मागडा है और चिनमे कदम लाहे नक्की आवडनार नहीं है करन अश्या प्रकार चे ओवर्थ्रो मागने ठरूशक्तार दावसंगे पुस्ति है चत्तीस वर दावसंगे चत्तीस जाप ददीने फलंदाजी सुरू है साथ्या पासष्ट दावन अक्की बगले मिलतिल कंपाउस नहीं है चिंडू वेवसी दिए बैट वरिये तो है आता या वड़ला स्टेंड दिलिवार किती मोठा पासट्कार मारा है स्ट्राइट डाउं दावन अनी भरपूर वड़ला मी मच्छा समलों शांगीत ला है योकेश पावर हा स्टेंडियम सा बैटर है मंझे स्टेंडियम और तो बैटिंगरो ना तीस पद्धी बैटिंग तुमी तय आचिया मैधन अवर पाःता मंजिया हाँ शटकार अग्धी डिवा पाडल स्टेडियूम वर सुधा शटकार होथा वांखेडे वर सुधा शटकार होथा वाट अ शॉट अ होट शॉट अ होट बाट्समन डाव संग्या बेचाड़िस यावलेला मात्र कुटितरी एकाग्रता भंग के लिए त्या सम्मोहीनीने आणि लेकबाईची एक दाव दाव संग्या त्रेचाड एक बाद पन्नास्य भागिदरी कड़े वाट्सल सुरू आहे रवी सोलंकी याणि योगेश बवार दोनी आक्रमक शैलीतले फलंदास एक शास्त्र शुद्ध फलंदाजी चा राजपूत्र तर दूसरा शैलीदार फलंदाजी चा राजपूत्र वाट्टो है अब झावळेला री शालंकी एक बवुर्ण करते है दूसरी दावपूत्र पूर न करना रहे रवी सोल में आपले याद्वय बजोलाग्ल आराम धौत करते है लेकशाहिट मतला की एक बिलाऌन्ग स्टू रवी सोलंकी 9 चेंडु मदे 27 दावन वर्ती खिलतो है रवी सोलंगी और योगेश पवार साहा चेंडु मदे 10 दावा वादली खिली गोलंदाजांचा करदन काल्ठरले यावलेला परतिक्दा चांगला फटका ओंचा दिशने सारके पुल्चे फटके मारा देता है रवी सोलंगी और रवीच सोलंगी हलू हलू दावा गोडा करदो है गयर गोला दावसंके और जालिए 47 तीन शाटकांचा परे नंदर मार शाटका मदे 13 दावा आले जुनेद आपने दोन शाटका संभाव दहत है आनि जुनेत ने दोन शटका पूरुन केले नंतर आता उर्वरित दोन शटका दोन नवीन गोलन दाजे नी करावे लागना रहे विक्रोलियान स्पोर्ट्स क्लब चे अहाद वी फॉर विक्रोली, वी फॉर विक्रोली, तर विक्रोली यन स्पोर्ट्स क्लब चे करुणा करजी कोटियन, राजु मुरे, मुरली परब, रोहन गम्रे, बिपी नुगाडे, सचीन उगाडे, नितिन नार्वेकर अविनाश, आम्रे, कुरुविला, प्रकाश शेट् आमाई अबरियाउत, प्रबोध, राउत, सुधाकर ट्रांस्पोर्ट, महेंद्र पांचाल, स्वस्तिक, यानि एसिक्चे शूज आनि ट्रोफीज, स्पॉंसर केलाए, फर्स्ट और सेकेंड, साधी स्वस्तिक 11, मनोवर शिरोडकर, चंदरकांत नाइक, जेजिव बाबू, सुधांचु स्पोर्ट्स, शशांक कांदलगाउकर, वितस्ता केट्रस और डेकुरेटर्स, नमिन्शत्का आतला हाच चेंडू, गसर गुंडी चेंडू, जेला मंतला जात्था आपला मरटी मदे, डावखुरा गुलंदास, लेफ्टी टू लेफ्टी, आनि विकेट कीपर उबैत खान बगताहात तुमी आत्तास गोडबंदर चशक मदे रॉयल स्टनर्स या संगा साथी खेलत अस्ताना उत्रुष्ट फलंदाजास पारितोशिक अडि उपविजेता अपद मिलो लहोता रॉयल स्टनर्स मीरा रूडिया संगाने असा हा उबैत खान सत्ते चलेश दावा एक गड़ी बाद इर्शाद यांचा पुडिल चेंडुगानी योगेश पवार यांचा बाट मदू नेनाला एक खणखणित चवकार अगदी आरामात मंजे हिंदी बदे जाला मंदत ना ये तो मेरे बाया हाथ का काम है करन तो डाव खूरा है अगदी आरामात आनी पन्नाशी गाटता है दावसें के जाली एक कावन आणी योगेश पवार याचा खेळ आपलाला बहर ताना बगला मिलतो है तर पहला गडि दोनवर बाद जाला होथा एकोन पन्नास दावंची भागिदरी जाली आणी एक दावसे निगाली तर पन्नाशी गाटना रहा भागिदरी तली आणी ही बागिदरी पन्नास दावंची एक मोटा माइल्स्टोन मनावल अगेल दावसंग्या बाववन एक गड़ी बाद ओमसाई बैंटर संगाने नानेफिक जिंकुन प्रतम कामक्षी राइगड यह संगला फनंदैस अटी पाचरन केले आणि अजीत मुहित्य दोन दावन वर्थी रवी विश्वकर्मायांचा हातात जेल बाद जले यहस्टेंचा मागे आतासा फुलर लेंचा चेंडू स्ट्रेट अन्फुल जला मतला जाते आनि उबेद खान चेंडू थांबावतायत इर्शाच्चा या शटका मदे मात्र आता परंद पास्दावालेत खर मतला तर गोलंदाजा नी धाव गतिला वेशन गातली पाईजे परंद तो ते कदी गाल दिल कुखला पद्द दिने अगाल दिल करन्न हे माईदानानी खेळपटी फलंदाजा सटी पोशक आहे योगिश्पवार अतीशा सुंदा स्टांस है यावड़ेला चेंडू ला ग्लांस केले यस्टांचा मागे चेंडू जातों डीप फाईलेक मदे दोन दावा पूर्णा करता है योगिश्पवार दावसंगे जाले थी चोपन्ना सर्वात महत्वाच मंझे सराइत फलंदाजा हे सद्ध्या खेळत असलेल्या खेळवन मदला अक्याई का खेळू मंझे लेजेंड खेळू मनावला योगिश्पवार अना मारश्वर रंजी पट्टू फुल्टास चेंडू अनिया बेस्बॉलेट काय फटका मारला है सूरेश रहिनाची आठवन करून देना रहा गगन भेदी भाविय शटकार दाउसंग्या शाट पाच डजन धावज अलिलेट योगिश्पवार ला कॉमेंटेटर रवी चतूरुवेदी चा भाश्यत मनाचा जाला ता चेंडू आता फुल्टबॉल सारका देश्टो है इर्शाद यावलेला मोठा पटका सडक पे कड़क सडक पे कड़क शटकार योगिश्पवार दाव संग्या पुड़े सरक्तियाता सासस्ट वर चार शटकांचा समप्ति नंतर दाव संग्या सासस्ट पेला दोन शटका मदे चाउतिस नंतर दोन शटका मदे बत्तिस योगिश्पवार माक्चा अठावड़ या मैदन अवर दोन अर्धशादक जलकावलेत आणि आपला अजूनेक अर्धशादक तो जलकावलेलगा इट्स अपवार अन्ड सोलंकी शोग मागिल रभीवारी दोन मोटे स्पर्दा जिंकलाय या संगाने धनेशिलवन राइगड़ी अनावने खेलतास्ताना आज मत्र कमक्षी राइगड़ी अनावने खेलताया अनि श्यवट्च शटक महिस जादव यानी फिरोलाय विक्रोलियंस संगाजाहा पाटी चक्कना अनि गोलंदाजी सज्य होता है फ्लाइटेट चेंडू होता इंसाइड आउट पद्धती ने त्या चेंडूला एक्स्टा कवर चा दिशने खेलले एक दावपुना के लिए रभी सोलंगी यानी सोलंगीला महिता है कि योगेश पवारला सूर गवसला यानी त्याच्या बैट मदून फटके अशे निकता है कि त्यानी गोलंदाजीचा अक्षर साब पाला पाचोडा करूं टाकले दाव संग्या पोस्ती आता सदू सष्ट वर एक गड़ी बाद पाश्ट दावणची भागिदारी योगेश पवार बारा चेंडू बत्तीस दावणवर खेलतो है वाइड चेंडू पंचा कल्यानी गोर पड़े बोलर एंडला उवेद स्ट्राइकर एंडला पंचा है अमित गुलतकर आणी आमचे तीसरे पंचा है शशी साथम यावलेला पुल्चा फटका जबर्दस्त गुनुवत्त असलेला हां फटका होदा हाई अन हैंसम असा हाँ पुल्चा फटका योगेश पवर चे बाट मदून आपन स्ट्रेट शटकार पाहिला पुल्चा फटका पाहिला लौफ्टेड फटके पाहिले दाव संग्याता चवुरत्तर यावणला बगा नाव दिस इस अग्रेट शाट ओ जेल गेचा प्रहतना काल राकेश अमीन ने जेल टिपला होता अणि आता हां त्यान अंतर चा उतकुरुष्टा सा जेल Sliding and taking the catch Dilshad What a catch But what an earnings by Yogesh Pawar Chance less innings, effort less innings Matchless, peerless, fearless जेवडे विशेशन संगाईचे जाले तेवडे कमी पड़तिल Ajit मोईदे बाद जालनंतर पईले दाचेंडू देला खेडाला भेटले नाया परंधू तो थामला आणि स्वतला संगातो दा हीस्ती वेल आणि मी करून दाखवनार आणि तने करून दाखवला दोन गड़ी बाद 24 दावाणि अमचा कोमेंटरी बॉक्स मदे बाउन्स बिस्किट्स आगमन होते नवीन फलंदास सुनील चावरी चांगला फ्लाइटेट चेंडू आणि क्रिकट्स हेज साउंदर है मंजे माला वैशाला आणगने सुनील इंदूलकर दीपक्षास आरके डावखुरे गोलंदास आठा होते दाज बैट्सा खाली चेंडू देवन फाइदा नाए फलंदाजाला मेनत करालल आउता है मैस जादव एक्सेलन्ट फ्लाइटेट बोलिंग आथा जा फुल्टास चेंडू आणि मिस्टाइम जाला है आणि मैस जादवला एक सरल सोपा जेल देवन परत्तोय सुनील चावरी आणि अजुने गडी बाद होते पहले चार शटकन मदे गडी बाद होतना होते परन्तु आता एका मागे एक दोन गडी बाद जाले योगेश पवार बाद जाले 38 वर सुनील चावरी आथा बाद होते शुन्या वर अजीत मोहते बाद जाले दोन वर नवीन फलंदाज अक्तर शेक डावकुरा फलंदाज राबोडी परिस्रातला सुप्रीमो चशकातला गेले या नौ परवातला सर्वाद यशस्वी असा ख्याडू मनावला गेल सत्रा चेंडू मदे 38 दावन ची खेड़ी काल त्याचा करना अपलाला मिलाली स्टेशन वाइस क्रिकेट मदे आनी आता तो ओपन क्रिकेट मदे उतरला है खुब कमी वड़ा त्याची बैटिंग गेते बगएज आज त्याला ही बैटिंग मिलालिये कुठला पद्ददी ने मिलाले ना संधी सा सोनना तो करूं दाखा हुद है सामर जादो महेश जादो वियाना जादो यानी आखुटे पजा मारलला चेंडू अक्तर शेक यानी मारलला मोटा पटका आनी हा गगन बेदी शटकार मेरी एंट्री लेट है पर सबसे ग्रेट है इक चेंडू भिटला एकी मारा, सॉलिड मारा, कैसा मारा, हाँ प्रश्णा विचारत्तो, परत्तो है, आणि पाच शटकांचा खेल संपले नंतर, ओम साई बैंडरा संगा समुर्थ, लक्ष एक्क्याईशी दावंस दाव संगे जालिए, आईशी, आणि पुर्ची फेरी गाटने साड़ी दावा ह चांगले फलंदा जायत, उबैद खान माना, चिन में कदम माना, इतर जयंचा संगाचा जे संतुलना है, ते चांगले महें जादवला मानला पाईजे, जा विलला गडी निगत नव त्या, त्या विलला तो हाला, त्याचा हाता ता तो परिश पर्श होता, त्या रबर जिये एलवन विक रोली आणि दीपक इलवन बंदुप तर नोव क्याप्टन्स न्यर नेपेक शाती, संपर्क साधा हुच जा आएख धानि धीपक इलवन बंडुप आनि जी आए एलवन विकरोली दो नहीं संगनायाक हानि आम्चा एलवा भुच संपर्क साधा है ए अनि जाओ लेला सामना सुरू इलत्याओ लेला माजे अग्दी जवळ चे मित्र आणी जानी एसके यूटूब चैनल चा मारफद खूप मोटा नाव कमावुल है अशे माजे मित्र सिराज शेक मंजज सिराज चीता याना मी बोलुब इची दो दने बाद तो टॉकरी ब्ला ब्ला लिक आए अले आये कल जो फाइनल में आए अले आये आये नवी टेच राइडर्स चे ओनर वी बेलंकर साहे यह एंची नेरेश विर्ला इन खल्याड के फाइनल राइडर्स धाइनल राइडर्स तो टॉकरी बाइडर्स चेल्माद झाले ओने यह एंगर्स समय सवांपाली में दिंधर्स के लाइडर्स ऐस स्क्त Salam45 जो टॉकरी थेजर्स सपना कर एंगर्सूभ्स क्याशना गॉकरी और झॉकरी यह देंची झाल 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 आपके मुकाबले आपके सामने चलते हुए इस ग्रूप से यकीनन एक टीम आज हमें शाम के ठीक चार या पाँच बजे तक एक फाइनलिस्ट जरूर मिलेगी जो आज के इसे टूर्नमें फाइनल में प्रविश करेंगी दोस्तों चलते हैं मैच की जानिब पहला मुकाबला आज के दिन का चलता हुआ कामाक्षी ग्रूप राइडर्स वैसे ओमसाई बैंडरा के दर्मियान ये मुकाबला चलता हुआ पहले बलेबाजी की कमाक्षी ग्रूप ने और बलेबाजी करते हुए एक एसी रन का यानि 81 का लक्ष दिया है पांच उवरों पर अब यहाँ पर ओम साई बैंडरा को इस मैच को जीतने के लिए इस लक्ष को पाने के लिए प्रयास करना होगा जद्जहत करनी होगी आ चुकी है मेरी शुपकामना है दोनों टीम के साथ लेकिन शुरूआत में ही मैं कहना चाहूंगा कि जो यह लक्ष को अगर आपको प्राप्त करना है तो आपको इस सलामी जोड़ी को नीव को मजबूत करना होगा अगर आप नीव मजबूत करेंगे यकिनन एमारत जो है वो काफी ऊची खड़ी होगी सलामी जोड़ी के कांदों पर इस वक्त बड़ी जम्यदारी है इस बड़े भव्य लक्ष को पाने के लिए एक क्या सी रन का लक्ष है प्रती ओवर सोला दशम लग दो का आस्किंग रन रेट नज़र आता हुआ सलामी जोड़ी के रूप में बल्लेबाज इस वक्त मैदान में जीतू और सहवाग गिनबाजी मार्क पर अंकुर सेंग महराष्ट टैनस क्रिकेट का एक नाम वन तखिलाडी आपने टैन पिल दुबई में हुआ था उसे जरूर देखा होगा भारते टीम की जानिब से कप्तानी का भार अपने कांदों पर लिया था अंकुर सिंग एक माया नास गेंबाज पहली गेंड अंकुर सिंग की पहली ही गेंड slower delivery पहली ही गेंड पर गती में थोड़ा सा परिवर्त देखने को मिला अक्सर हमने देखा है कि तेज तर्रार गेन बाजी करने में महारत रखते हैं अंकुर सिंग और लफ्ट हैंडड अगर बल्ले बास के लिए बात करें तो बाहर से अंदर की तरफ निकालने भी महारत रखते हैं और कभी किसी गेन को अंदर से बाहर की तरफ यानि ओफ कटर और लग कटर दोनों करना जानते हैं अंकूर सिंग पहली ही गेन डॉट बॉल हुई बल्ले से दूर विकेट कीपर के दस्तानों में इस बीच अगली गेन पट की वी एगेन दॉफ के ओपर कवर के ओपर उठा कर खेला ये स्ट्रोक गेन जाती हुई डीप एक्स्टा कवर बाउंडरी की तरफ दो रण लेले में सक्षम रहे दो रण के साथ संतुष टोते हुई बल्ले बाज स्कोर कार्ड अपडेट डेता हुआ पहली अपडेट आती हुई स्कोर कार्ड पर दो रण बिना किसी विक्तो के नुकसान पर गेन जाती हुई डिप फाइए बाउंडरी सी मारेगा लेंग बख भी विक शाटकार माक्सिमॉम स्टोक यहां पर आता हुआ जीतू के बल्ले से मानो गेंद का इनतजार में बैठे थे कि जैसे ही गेंद आएगी बड़ा प्रहार करूँगा और वैसे ही सिमिलर डिलिवरी उनके मन चाही उनके पसंदीदा डिलिवरी उनके बल्ले परा टीवी और गेंद का रिजल्ट आपके आँखों के सामने गेंद फाइल एक बाउंटरी के बाहर छे रहनों के लिए बरताववा स्कोर इस चक्के के माद्यम से आठ रन पेना के सिविक्टों के नुकसान पर इस बार अच्छी गेंद आपकी खराब गिर जाए और उस पर अगर बड़ा प्रहार हो तो अगली गेंद पर आत्मविश्वास के साथ आपको गेंद फैकनी पड़ती है और वहीं आत्मविश्वास दरसाया है यहाँ पर अंकुर सिंग ने अगली गेंद डॉट बॉल के साथ वापसी की थी अंकुर सिंग ने अगली गेन इस बार थोड़ी से slower delivery क्या जबर्दस तो wrong one गेन थी दिखाया कुछ, किया कुछ, हुआ कुछ समझ में नहीं आया कुछ-कुछ ये ऐसी गेन थी अंकुर सिंग की इसी गेन बाजी के लिए जाने और पहचाने जाते हैं अंकुर सिंग जबर्दस गेन बाजी अंकुर की देखे बल्ले बाज ने जैसे ही एक छक्का जड़ा था उसके बाद बैक टु बैक दो गेन बिंदी यानि टॉट बॉल फेकी हैं अंकुर सिंग ने ये अगली गेन अंकुर सिंग की इस बार full land delivery उटाने का प्रयास हवा में है गेन दूचाई जादा और लंबाई भी है जी हाँ गेन निकल गई है सन्नाट को चीरती हुई सीमारेगा के बाहर संसरी खेस तोर पर आता हुआ ये करारा शटकार बल्ले बाज के माध्यम से ओवर की समाप्ती होती हुई पहली ओवर की समाप्ती पर स्कोर काड दर्शाता हुआ चौदा रन बिन किसी दिक्टो के नुकसान पर आफ्टर वन ओवर फॉर्टीन बें जोना स्कोर काड विदाउट एनी लॉस एक शटके नंतर धाउपल के अपनी नीव को मजबूत बनाने का इरादा दगाउट से ही बना कर आया है ये दर्शाते हुए इनके इरादे बिल्कुल खुबसूरत शुरुवात यहां पर पहली ओवर 14 रन बिन किसी विक्टो के नुकसान पर अब यहां से ऐसी तरह का प्रयास करते रहना है ताकि आपको आने वाली ओवर्स में asking run rate जो है वो थोड़ा सा नीचे थोड़ा नीचे की तरफ आ जाए कहीं ऐसा नहों कि जिस तरह से आप बले बाजी कर रही है देखते देखते run rate आस कि रंड डेट जो है वो required run rate जो है वो 20.0 के आसपास पहुँच जाए तो अब asking run rate थोड़ा सा जरूर बढ़ा होगा क्योंकि जहां पर आपको शुरुवात में 16.2 की जरूरत थी आपने 14.0 का asking rate आपने प्राप्त किया है अब गेनबाजी मार्क पर आने वाला अगला गेनबाज विवेक शेलार एक तेस्त हरार गेनबाज खुप्सूरत सा गेनबाज अपनी गेनबाजी के लिए जाना पहचाना जाने वाला ये गेनबाज धार धार गेनबाजी करने में महरत रखता हुआ ये गेनबाज भिवंडी का एक नमवंत गेनबाज man from भिवंडी, wonder boy of भिवंडी विवेक शेलार ओवर दविकेड अंपायर से गाड लेते हुए शॉट रन अप इस मैच में अंपायर के भूमी का हमारे सीनियर कल्यानी घोर पड़े सर और अमित्व गोलत कर सर दोनों ही अपने दौर के दाए हाथ के नामवंद एक धाकड बले बाज की पहचान से पहचाने जाने वाले ये दोनों ही हमारे अमपायर फुल टास गेंड कावर के उपर उठाया है यहाँ पर बले बाज ने मांग जरूर की थी दूसरे नंकी दौर लग चुकी है और सफलता पूरवक ये दो रहने पराप्त किये हैं दोनों ही बले बाजों ने लेकिए बले बाज ने बिमर की मांग अमपायर से जरूर की थी लेकिन अमपायर अमिद गुलत करने इसे लेगल डिलवरी करार दिया ये किनन सटीक फैसला हमारे अमपायर ने हम तक पहुचाया है मैं बले बाजों से गुजारिश करूँगा और उनके डगाउट से भी गुजारिश करूँगा प्लीस आर्गुमेंट ना करें हमारे अमपायर से अगर हमारे अमपायर को कोई भी डाउट होगा वो अपना फैसला लेने में सक्षम है और टाकत भी रखते हैं फैसला लेने की मैं गुदारिश करूँ ना कि प्लीज आप किसी किसम का दबाव बराने का प्रयास ना करें बल्ले बास से रिक्वेस्ट है कि आप अपने खेल पर दियान दें अपने गुदारिश करूँ गाइब बास से रिक्वेस्ट पर प्लीज थोड़ा सहिं बरते हमारे दोनों ही अम्पायर बहुत ही सीनियर अम्पायर सर कल्यानी घुरपड़े सर और सर अमित गुलतकर सर काफी बड़े टॉर्नमेंट्स में अम्पारिंग का अनुभाव ओमसाई बैंडरा के कप्तान चिनमेया कदम से मेरी रिक्वेस्ट है कि प्लीज थोड़ा सहिं बरते हैं मया थोड़ी सी शान्ती बनाये रखेंगे थोड़ अम्पायर तक हमारे थोड़ अम्पायर अपना फैसला पहुचाते हुए कल्यानी सर कल्यानी सर अमित सर अमित सर ने अमित गोलतकर सर ने थड़ अम्पायर के लिए फैसला पहुचाया है हमारे अम्पायर थर्ड अम्पायर सर आप लिए अपर थर्ड अम्पायर क्यों हो अम्पायर थर्ड अम्पायर डिसीजन इस नो बॉल सो रिव्यू करना चाहेंगे अमित गोलत सर थर्ड अम्पायर का इशारा है नो बॉल का सो यहाँ पर नो बॉल गोशित किया है हमारे थर्ड अम्पायर शशी सर ने और उनका सटीक फैसला हमारे थर्ड अम्पायर की जानिब से पहुंचता हुआ हमारे स्क्वेर अम्पायर और हमारे मेन अम्पायर तार रुकावट के लिए खेद है योटूब पर झाल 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 सब्सक्राइ झाल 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 अच्छारा नो बॉल यानि फ्री हिट का मिलता हुआ स्कूर बढ़ता हुआ सत्रा रन बिना किसे विक्टो के नुकसान पर पहली ही गेंद पिमर डिलिवरी थी नो बॉल का इशारा अंपायर का यहां पर मिलता हुआ इस बिर फिट ओ माई गड़ दिस इस अंबिलिवबाला अनगर नो और गेंजाती हुँ इसी मारेगा के बाहर चा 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 रन के लिए चा उखार इस बाहर अंपायर का इशारा अबर डिमर डिलिवरी और नो बॉल कल्यानी गोर पड़े सर सर चंद्रा सर कल्यानी सर कुछ पूछ रहे क्या पूछ प्राइं या जा खर रहे हैं या जा प्लेस करना होगा डिमर डिलेवरी है बाकट टूब ऐक जा भाइंट हैं500 डिलेवरी जो उफिशल रूज्ज हैं उसी रूंज को आपको फॉल्य करने होंगी यह पर आपको गेंबाश को बदलना होगा और वह गेंबाश य एक बड़ा नमवंत गेंबाज भिवंडी का भिवंडी परिसर से बिलोंग करने वाला विवेक शेलार जैसा गेंबाज अगर बैक टू बैक जो एक नमवंत गेंबाज है अगर ऐसी गलती करता है तो टीम को इसका खम्याजा भुगतना पड़ेगा यहां पर गेंबाज अगर एसी गलती करता है तो उसका बैKप लेना उस खाली जगए को पूर जो पूर करना आपके लिए थोड़ा सा मुष्किल जरूर होगा आपको किसी नए गेंबाज को लाना होगा पहली ही दो गेंडे बैक टू बैक बेमर डिलिवरी और दोनों ही गे स्कोर बरता हुआ 22 रन इस वक्त बिना विक्टो के नुकसान पर और बिना गेंद फैंके तो देखे जहां पर आस्किंग रन रेट शुरुआत में 16 दशम लग 2 का था और पहली ओवर की समाप्ती के बाद विविक शेलार जब गेंद बाजी पे आये दोनों ही गेंदे फ्री हिट थी और दोनों ही गेंदे नो बॉल थी और उसके चलते स्कोर इस वक्त 22 रन यानि आस पास कल भी हमने स्टेशन वाइस खेल में देखा था किस तरह से धार धार गेंद बाजी कर रहे थे पहली गेंद पर उठाया है और गेंद जाती हुई सीमा रेगा के बाहर बिग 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 सहवाग की तरह धार धार बल्ले बाजी आक्रमक्ता के साथ बल्ले बाजी और दहार के साथ बल्ले बाजी मानो शेर के मुँ से नेवाला छीन ले जैसी बल्ले बाजी क्या जिगरे के साथ बल्ले बाजी यहाँ पर चलती हुई इस से वाक के माध्यम से पहली गेंड पर बड़ा हिट इस बार एक पेरो को उठाया है और डीप लॉंग आन की तरफ ये लॉंग आफ पर ये गेंड दूसरे रंगी दौर यहाँ पर लगी है और ये खुबसूरती के साथ दौरन को पूरे करते हुए यहाँ पर जीतू और सहवाग बहुत ही लाजवाब बले बाजी यहाँ पर दोनों ही बले बाजो के माध्यम से बिलकुल अगें को अपने पाले में देखते ही बले का फेस ऐसे खोलते हैं मानो अपने डगाउट से ही अपनी नजरों को सेट करके आए हैं सहवाग और जीतू लाजवाब बले बाजी दोनों ही बले बाजो के माध्यम से बढ़ता हुआ स्कोर इस दो रन के माध्यम से जाप उचा है तीस रन बिना किसी विक्टो के नुकसान पर देखे जिस तरहां से शुरुवात ही से 81 रन के लक्ष का पीछा करती हुई ओमसाई बैंडरा की ये टीम कामाक्षी ग्रूप राइगर के गेंड़ बाजो पर पूरी तरह से अपनी पकड़ को मजबूत बनाते हुए ओमसाई बैंडरा के बले बाज सलामी जोड़ी इस वक्त मैदान में डट कर मुकाबला करती हुई इस बार बहुत ही बैटरी इस लोग डीप स्क्वार लेक पर जाती हुए गेंडूसरे रण की कोशिश किये और सफलता मिली है यहाँ पर बले बाज जीटू और से बाको दो रन तेजी के साथ यहाँ पर पूरे किये बले बाजों ने दो रन के साथ बढ़ता हुआ स्कूर 32 सरंबिना कि स्विक्टो के नुकसान पर ठाड़ी डू रनिस वक्त है दरशा था हुआ स्कूर कार अभी इस ओवर की समाप्ती लिए तीन गेंदे शेश है ओवर की समाप्ती के लिए तीन गेंदे शेश है ओपन हाफ के आप मैचस देखते हुए पहला ही मुकाबला कामाक्षी ग्रूप राइगर्ड वेसेस ओमसाई बैंडरा के दर्मिया अनिजबर दिशाहीन गेंद के काफी बाहर ये गेंद अपर कल्यानी घुर पड़े सर का इशारा हम तक मिलता हुआ वाइट का इशारा यहाँ पर एक रन के साथ बढ़ता हुआ स्कोर टैटीस रन इस वक्त स्कूर काट पर स्लोवर डिलेवरी एक अपील यहाँ पर लेक बिफोर दी विकेड की थोड़ा सा विक्तो के बाहर अंपायर की नजरों ने पाया बल्ले बास को नोट आउड करार दिया यहाँ पर इस अपील का कोई असर नहीं हमारे अंपायर्स पर एक खुशूरत अंपायरिंग का मुजारा यहाँ पर दोनों ही हमारे सीनियर अंपायर के माध्यम से पहुचता हुआ कॉम बॉक्स पर शौट अफ लेंड डिलेवरी काफी बड़ा बाउंसर ये मानो अगर बल्ले बास के कांधों पर एक और बल्ले बास खड़े हो जाए तब भी यह गेंड उसके सर के उपर से गई है अंपायर का इशारा वाइड का मिलता हुआ वन बाउंस की वर्निंग जरूर यहाँ पर मिलेगी फेरोज को काफी शौट अफ लेंड डिलेवरी थी बल्ले बास को पहले मनजिले पर चल कर इस शौट को खेलना परता अगर खेलने का मन बनाते इस बार अच्छी गेंड स्लोवर डिलेवरी थी रॉंग वन किया था बाहर से अंदर की तरफ गेंड को लाया गेंड जाती हुए विकट कीपर के दस्तानों में गेंड बल्ले के संपर्क से दूर विकट कीपर के दस्तानों में जाती हुए गेंड स्कूर वहीं रुकता हु हुआ 34 रन बिना किसी विक्टो के नुक्सान पर फिरोस की अगली गेन इस बार उठाकर खेलने का प्रयास गेन पूरी तरह से बल्ले पर नहीं आई थर्ड मैं की तरफ जाती विए गेंड एक रन प्राफ्त किया है दूसरे रन की दो रन निकल चुकी है जिहां खुब यहां पर पूरे करते हुए सेवाग और जीतू इसे के चलते हैं ओवर के समाप्ती के बादर स्कोर जा पहुचा है 36 रन बिना किसी विक्टो के नुक्सान पर क्या जबर्दस बल्ले बाजी रही है यह जीतू और सेवाग के माध्यम से जिस तरह से शुरवात 16.2 का पर चलती हुई जहाँ पर आपको अगर asking run rate 16.2 हो और आप अगर 18 के run rate से बले बाजी करेंगे तो यकीनन आपकी जो कोशिश है वो जल्द से जल्द आपके लक्ष को प्राप्त करने की आसानी के साथ प्राप्त कर सकती है यहीं तरह से आपको बले बाजी करने की जरूरत बाहर किया गया है उन्हें तानल्टी गोशित की गई है अने वाला अगला गेन बास अप प्रमय पटेल प्रमय पटेल प्रमय पटेल एक अनुभवी गेन बास अब इनके कांदों पर सौपी गई है जम्मेदारी यहाँ पर रनों की गती पर लगाम रोक लगाने का जरूर प्रयास करना होगा गेन बास को जिस तरह से रनरेट चलता हुआ तो राइगड कामाक्षी राइगड के लिए जरूरी है कि यहाँ से रनों की गती पर थोड़ा सा रगाम लगाया जाए और एक कंजूसी भरी गेन बासी की जाए पहली ही गेन फुल डेंग डिलेवरिती लोवर फुल टास बनाकर डिप स्कौर लेक पर खेला यह स्टोक एक रन जरूर यहाँ पर लेंगे जीतू दूसरे रन के लिए सहवाग निकल पड़े हैं क्या पाउच पाएंगे अपनी क्रीस पर जी हाँ सफलता पूर वगे दो रन प्राप्त किया है और इस दो रन के वज़ में माध्यम से बढ़ता हुआ स्कौर 38 रन इस वक्ता स्कौर कार्ड पर भी न किसे विक्टो के नुकसान पर सलामी जोड़ी की यहाँ पर मैं तारीफ करूँगा राइट एंड लेफ्ट कॉंबिनेशन लेकर उत्री है एक तरफ सहवाग तो एक तरफ जीतू मुझे 2003 भारते टीम विरेंडर सहवाग और गौतंगंबीर की जोड़ी लगबग इस वक्त मैदान में नजर आती हुई साथ प्रमय पटेल ने वापसी की प्रमय पटेल दो गेंडे अब तक ठैक चुके हैं केवल दो रन इस ओवर में आता हुआ बरता हुआ स्कोर 38 रन इस वक्त स्कूर काट पर बिना किसी विक्तों के नुकसान पर प्रमय पटेल की अगली गेन रॉंग बन किया उठाया है यह बार उचे आई ज्यादा लंबाई कम दोर देवे फिल्डर लॉंग आफ से आए है नीचे विवेक शेलार एंड वाट अ क्याच फाबूलस क्याच माइंड बोइंग क्याच जबरदस एफ़र्ड लगाया यहाँ पर विवेक शेलार ने गेन बाजी में कमाल नहीं दिखा प जनिया में लाजवाब के आच था पहला जटका लगता हुआ यहाँ पर ओम साई बैंडरा को लगता हुआ एक करारा जटका जीतू इस वक्त आउट होकर डगाउट पराते हुए जोडी को तोड़ने में सफल रहे हैं और कहीं न कहीं आत्मा विश्वास जरूर बढ़ा उबैद खान एक धाकडब लिबाज लंबे हिट लगाने की शम्ता इनके बाजूं में लेकिन इस वक्त जिस तरह से रनों की गती को जीतू और सेवाग लेकर चल रहे थे उसी तरह से ही रनों की गती को आगे बढ़ाने का प्रयास भी करना होगा उबैद खान को उबैद खान स्ट्राइक पर सामना करेंगे रमाएकी गेंड का बहुत ही अच्छी गेंड पहली हुई गेंड फुल्लेंड डिलिवरी यॉरकर गेंड थी फॉलो त्रो में कैच भी बनाय था लेकिन इतनी स्पीड गेंड थी ये मानों गोली की तरह ये गेंड गेंड बास के हाथों में आती हुई और कैच वहाँ पर छूटा जरूर था लेकिन थोड़ा सा मुश्किल जरूर था ये कैच लेकिन बहराल यहाँ पर डॉट बॉल र लगाई है दूसरे रन के लिए दोड़ पड़े हैं और बहुत ही आसानी के साथ ये दो रन पूरे कर लिया है उबेद खान और सहवाग ने इस ओवर की आखरी गेन शेश अभी भी काफी दमदार गेन बाजी अच्छा कमबाक किया है मैंने कहा था कि देखे शुरवाद की ओवर के जो रन जा चुके हैं उस पर लगाम लगाने की जरूरत है और प्रमै आने के बाद काफी हद तक खुबसूरत गेन बाजी करते प्रमै की अगली गेन पटकी विए गेन उटाया है इस बार हवा में है गेन और गेन के नीचे फिल्डर है और ये आसान सा क्याच मिर्विगेट पर उठा कर खेला था उबेद खान ने इंपक्ट कम था पावर कम था मानो सिर्फ बला लगा दिया था गेन पर और गेन एक मैन फॉम राबोडी बहुत ही आसान सा क्याच नजरे जमा के रखी थी अपने शिकार पर जिस तरह से बाज अपने शिकार पर नजरे जमा कर हमला करता है अक्तर शेक की भी नजरे गेन पर जमी हुई थी अपनी तरफ आने दिया गेन को और आसानी के साथ इस कैच को अब आने वाला अगला गेन बाज है बाबा रहीम बाबा मैं फॉम बैंडरा एक बहतरीन ओल राउंडर जिस तरह से बले बाजी करते हैं उसी तरह की धारदार गेन बाजी करने में भी महारत रखते हैं बाबा बाबा के कांदों पर सौपी गई है रनों की गती को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी उबैद खान डगाउट पर आउठो कर जा चुके हैं सहवाग भी डगाउट पर आउठो कर जा चुके हैं ये दोनों ही बले बाज इस वक्त डगाउट पर आने वाला अगला बले गेन बाजी मार्ग पर अंकुर सेंग अंकुर सेंग गेन बाजी मार्ग से दौरते हुए पहली ही गेन स्लोवर डिलेगी लोंग पर उठा कर खेला यह फ्रोग वन बाउंस वहां पर फिल्डर के दस्तानों में जाती हुए दूसरे रन की दौर लगी है और तेजी के साथ यह गेन बाजी मार्ग पर जाती तो यकिन राउट का मौका बन सकता था यहां पर लेकिन बेरहाल वहां पर अंकुर सिंग गेन को कलेक्ट नहीं कर पाए उनके हातों के करीब से यह गेन छूट कर विकेड़ के दस्तानों में जाती हुए दो रन के साथ स्कोर बढ़ता हुए ब यहां पर अक्तर शेक मैं फॉर्म राबडी एक बड़ी सफलता फिर से यहां पर अक्तर शेक के माध्यम से जबर्दस कैच खुबसूरत फिल्डिंग का मुझारा अक्तर शेक में बताया है मैं मैं फॉर्म राबडी मुझे क्यों कहते हैं जबर्दस बले बाजी करने में महा रिकेट पर अब आने अलाग लाबलेबाज है मया महेश जाधाओ जिने प्यार से लोग मया भी कहते हैं महेश और मया अधरेंट पर बात करें तो बाबा अब दोनों बलेबाजों पर जिम्मेदारी यहां से रनों की गति को आगे बढ़ने की अंकर सिंग एक अनुभवी गेंबाज काफी अनुभव इन्हें कूशल मेमेंट पर बड़े मुकाबलों में गेंबाजी करने का महारत रखते हैं आपने देखा होगा 10PL भारत बनाम पाकिस्तान का वो मुकाबला जिसमें कप्तान अंकर सिंग थे भारत की ओर से और क्या खुबसूरत वो मैचेज वो यादे वो लम्हे आज भी हमारी आँखों के सामने खुबसूरत लम्हे हमारी आँखों के सामने दोड़ते हैं इस वक्त फिलाल अंकर सिंग विक्रोली के इस मैदान से गेंबासी के लिए दोड़ते हुए पटकी विए गेंड एक अपील यकीन बले का किनारा लगा था इस बार लेकिन गेंड वन बाउंस विकेड़ी पर के दस्तानों में जाती हुई थोड़ा सा आगे ये गेंड तप्पा खा कर गेंडास योगिश पवार के हातों में जाती हुई थोड़ा अगर हातों में आने का प्रयास किया होता योगिश पवार में तो शायद क्याज बन सकता था लेकिन थोड़ा सा मुश्किल जरूर था पर नामुम्किन नहे अंकर सिंग की अगली गें slower delivery दिशाहीन अगें लेक्स टम के काफी आफस टम के काफी बाहरी गें अंपायर कल्यानी गोर पड़े सर का इशारा वाइड का मिलता हुआ एक अतिविक्तरंद एक्स्ट्रा के रूप में जूरता हुआ खाते वे स्कोर बढ़ता हुआ जा पहुचा है त्रेयालीस रन 43 रन इस वक्तर स्कोर काइट पर तीन दिट्टो के नुकसान पर यह अच्छी गें हाइट के उपर से अंपायर नहीं से अमिद गुलत करसर ने वाइड का इशारा दिया है जिसके चलते अमिद गुलत करसर ने वन बाउंस यहाँ पर गेंबास को जरूर दिया होगा और एक वाइड का इशारा स्कोर लग अंपायर के माध्यम से बढ़ता हुआ स्कोर 44 रन तीन वक्तर के नुकसान पर रिटन क्रीस पर मौजूद महेश और पॉप इंक्रीस पर मौजूद फहीं उर्फ बाबा रॉंग बन किया इस बार उटाया एडी पर स्कोर लेक पर ये गेंब जाती हुई वन बाउंस फिल्डर वहाँ पर मौजूद दूसरे वन की दोड़ यहाँ पर और आसानी के साथ मौज और बाबा ने दो रन मुकमल किये बरता हुआ स्कोर च्छालीस रन इस वक्त स्कोर कार्ड पर 46 रन दर्शाता हुआ स्कोर कार्ड तीन विक्टों के नुक्सान पर तीन दशम लग चार ओवर का खेल अब तक समाप इस फिर बार पटकी वी गेंड और टाप एज और सीधर लिकटगी पर के दस्तानों में अंकुर सिंग को मिलती हुई एक और बड़ी सफलता महेश जादों के रूप में बड़ा हिट लगाने का प्रयास जरूर किया था मैया ने पूरी तरह से गेंड बले पर नहीं आई बले का बाहरी किनारा लगता हुआ और गेंड जाती हुई सीधर लिकटगी पर के दस्तानों में योगेश पावार ने खुशुरत तरीके से इसके आज को पकड़ा और अपने टीम को एक सफलता दिलाने में अपना योगदान दिया है मैया इस वक्त आउट होकर डगाउट पर लोटते हुए अब आने वाला अगला बले बाज जिसके कांदों पर सौपी जाएगी और अनों की गती को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी रवी विश्व कर्मा आने वाला अगला बले बाज रवी विश्व कर्मा ये आखरी गेंद इस वक्त अंकोर सिंकी तीन दश्व लग पाँच ओवर का खेल अब तक समाप्त होता हुआ एक गेंद अभी भी शेश है स्कोर बड़ता हुआ 46 रन 46 रन जोना स्कोर कार्ड फिल्ड में थोड़ा परिवर्तन यहां पर जरूर थोड़ा वाइडिश एंगल स्क्वेर लेक पर एक प्लेयर को लिया गया है और थोड़ा सा बाहर की तरफ मिड़ विकेट अक्तरशेक को फैलाया गया है इसे कहते हैं आखों ही आखों में इशारा होना और बैठे बैठे दोरन का सहारा होना ये दोरन काफी महत्व पूर्ण थाबित होंगे इनकी पारी के लिए मानों चिक्की रन चुराया है ऐसे रन्ज अक्सर हमने देखा था उस्टेलिया के बलेबाज एन हिली चुराया करते थे जिने चिक्की रन चुराने का माहिर कहते है उसी तरह का ये चिक्की रन चुरा कर दो रन पूरे करते वे अपने टीम के लिए बढ़ता हुआ स्कोर 48 रन इस वक्ता स्कोर काट पर ये आखरी गेन बहुत ही उम्दा गेन स्लोवर डिलिवरी थी बैट कर पुल करना चाहते थे लेकिन केवल लेकबाई के रूप में एक रन यहाँ पर जरूर मिलेंगे दोनों ही बल्ले बाजों को उवर की समाप्ती हुती हुई उवर की समाप्ती के बाद बढ़ता हुआ स्कोर 49 रन इस वक्त स्कोर काट पर चार विक्टो के नुक्सान पर यह आखरी उवर का खेल अभी भी शेश 32 रनों की अवशक्ता है 6 गिंदों में 6 गिंदे 32 रनों की जरूरत देखिए यहाँ पर जो फिल फिल इन दा ब्लांक जो था हो 56 रन इस वक्त स्कोर काट पर वो लो बॉल पर जो दो रन दोड कर पूरे किये गे थे वहाँ पर थोड़ा सा हमें रुकावट के लिए खेद रिक्त करना पड़ेगा 50 रन इस वक्त स्कोर काट पर 31 रनों की अवशक्ता छे गेदों में 31 रनों की अवशक्ता मुश्किल जरूर है पर ना मुम्किन नहीं क्रिकेट है कब न जाने क्या हो जाए यह कहा नहीं चाह सकता गेंबाजी मार्क पर आने वाला अगला गेंबाज को नहीं बैडम बोले प्रतमेश प्रतमेश महत्रे 210- loosen प्रतमेश की पर बड़ा प्रहार गेंड सिमारेखा के महार 6 रनों के लिए 56 रन वक्त स्कोर काड पर 25 रनों की अवशक्ता 5 गेंडों में पांच गेंदों में 25 रनों की जरूरत पांच गेंदों में जीत के लिए 25 रन दरकार ओहो ओहो इस बार जबर्दस केंथी इंसाइड आउट जाकर खेलने का प्रयाज किया था बैक फुट पर गए थे बल्ले बाज पुल करना चाहते थे लेकिन पुरी तरह से मिडल अब दी बाट नहीं वी बल्ले का किनारा लगकर गेंदों जाती वी शोट थाट मैन पर एक रन यहाँ पर जरूर मिलेगा एक रन के वजबरता हुआ स्कोर 57 रन 24 रनों की जरूरत चार गेंदों में बाबा है स्ट्राइक पर चारों ही गेंद पर लगाने होंगे चार बड़े बड़े शटकार चार गेंदे 24 रनों की अवशकता स्ट्राइक पर है बाबा गेंद वाजी मार्क से ये पटकी हुई गेंद अमपार का इशारा वाइट बाल जी हाँ काफी ऊची रही ये गेंद बले बास के कांधों के ऊपर बिल्कुल सरों के ऊपर से ये गेंद कल्यानी सर स्क्वेर लेग अमपार ने वन बाउंस का इशारा दिया है और वाइड का इशारा भी हमारे स्क्वेर लेग अमपार के माध्यम से मिलता हुआ अब चार गेंदों में 23 रनों किया विशक्ता उठाया इस बार बले की टोर गेंद आती हुई इसी मरेगा के बाहर शेट कार मैक्सिमम स्टोक बाबा के बले से निकलता हुआ अब तीन गेंदों में जरूरत यहाँ पर किवल 17 रनों की यारे तीनों गेंदों को आपको फिर से फैकना होगा सिमिलर रिजल्ट बाउंडरी के बाहर शेट कार के लिए अगर इस मैच को जीतना है और इस पड़ाओं से निकल कर आगे जाना है तो जरूरत आपको तीन गेंदों में 17 रनों की ठंडी ठंडी हवाएं इस मैदान का रुख करती हुई क्या खूफसूरत वातावरन क्या खूफसूरत महोल इस मैदान का रविवार का दिन छुट्टी का दिन अक्सर लोग घरों में इस छुट्टी का इस रविवार का आनंद लेते हुए लाइट अलिकास इस मैच को देखते हुए प्रतमेश तीन गिंदे अभी विशेश और पारी के समाप्ति के लिए तीन गिंदे में अवशक्ता सत्रा रनो की तीन गिंदे सत्रा रन्दरकार जीत के लिए प्रतमेश गेंबाजी मार्क से दोड़ते हुए बाइर को क्रॉस करते हुए पट्की हुई अगेंड उठाया इस बार लाम गान पर जाती हुई अगें केवल एकरम यहाँ पर राप्त करेंगे बाबा अपने इस स्ट्रोक से थोड़े नाखुश जरूर बाबा प्रयास जरूर किया था बाबा ने लेकिन गेंड पूरी तरह से इनके बलने पर आई नहीं और केवल एकरम यहाँ पर मिला स्ट्रोक को रोटेट जरूर किया है बाबा ने अब दो गेंडो में जरूरत इस मैच को जीतने के लिए 16 रनोगी टू बॉल 16 रन्स आर रिक्वाइट टू विन हमारे प्यारे डी जहां कहीं भी हो प्लीज हमारे कॉम बॉक्स में आए लाजवाब गेंड प्रतमेश की अन्प्लिविबल डिलिवरी आपर रनाउट का मौका है और यह रनाउट उंगली आमपायर की उपर यह आखरी गेंड अभी 6 रिक्वाइट की समापती के लिए चलिए बलेबास को आना होगा डी साहिब जा कहीं भी हो प्लीज चलिए बलेबास ज़रा जल्दी करेंगे प्लीज नेक्स मैच होगा जिया इलेवेन वर्सेस दिपक इलेवेन दिपक इलेवेन भांडूप वैसेस जिया इलेवेन विक्रूली तो एक तरफ पिंटू पार्चा होंगे तो दूसरी तरफ भांडूप की एक नाम वंत टीम दिपक इलेवेन दोना ही कप्तान सब उजारिश है कि प्लीज हमारे कॉम बॉक्स में है तो यहाँ पर यह रंगा-रंगी कारिकरम इसे के साथ समाप्त होता हुआ जुनेद थे निव बैक्स्वन लेकिन अधरेंट पर ही रुके रहे इस मैच का मैन आफ दी मैच गोशित किया जा रहा है योगेश पवार को योगेश पवार जी आपको मैन आफ दी मैच कलेक करने के लिए प्लीज हमारे कॉम बॉक्स में आना है योगेश पवार जी योगेश पवार सर मैन आफ दी मैच के लिए आजाए प्लीज बहुत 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 बहुतरीन मुकाबल है रहा शुरुवात की दो वर्ज में 36 रन बटो रहे थे लेकिन उसके बाद जाकर जिस तरह से रनों की गती पर रोक लगाई थी गेनबाज प्रमय पटेल ने वो काफी काबिले तारिफ रही उनकी गेनबाजी विक्टिय भी चटकाई और रनों को भी आगे बढ़ने से रोका तो कहीं न कहीं मैं समझता हूँ कि मैच की जीत का श्रह अगर एक तरफा कहीं न कहीं जाता है तो प्रमय को भी जाता है जिन्होंने बहुत ही लाजवाब गिन बाजी की थी लेकिन इस एक एसी रन को बनाने में जो सबसे बड़ा योगदान रहा था वो योगेश पवार का र तो लेक चोटा सा ब्रेक के बाद आप सुनेंगे हमारे आजरी गृरू वइस वफ इंडिया हरुष पंडिया सर की जुबानी आखोदे का हाल आगे की पांच उबरो का हाल आप सुनेंगे अगली मैच का लोते एक चोटा सा ब्रेक और मिल ट Derek चोटे से ब्रेक के बाद तैं हालो, हालो, हालो सन्मान ये चंद्रकान नाइक साइब येंचे शुबस ते हे मेमिंटो आपन देता हो तनुष कोटियन यानि अतास मुंबई चान प्रतिनित्व अगेला रंजी ट्रोफी मदे करुना कर कोटियन येंचे सुपुत्र योगेश पवार what a fantastic cricketer he is अनि striker sports बंडूप साहा सेंडो मन्जे जसन आव है striker योगेश पवार तसा striker है क्यारम चा striker है पन क्रिकेट चा striker है लक्षाट्टेवा मित्रा नो रंजी ट्रोफी प्लेयर फ्रमारास्टा योगेश एक दोनस मिंट बोलुया अनिल कपोर जीतेंद्रा नी योगेश पवार हे फिटनेस ठेवन है योगेश हाव इंपोर्टन्ट फिटनेस इस मन्जे आज कुटलाई फारमेट असला मी नहीं बखतों तुझा वजन वाट लेना है पोट आत मदे आसते या वयाद भरपूर लोगांजा धेरी निकतात हाव डियू मेंटेन योशेल्फ बाई कीपिंग फिट याचा मेन मंजे सगल स्रिया जाता माझे आई ला आणकी माझे डायेट वगरे सगला माझे आई बखते आणी मंजे कदी काई काई चाई ग्रीन टी कदी काई सगलती बखत असते या मने तीचा एक फार मोलाचा देचा मदे वाटा है आणी परत त्याबरोर फिटनेस वगरे माझा एक फिटनेस ट्रेनर पने डिवाए माझे तो माझा फिटनेस गे दसतो परत आणी परत त्याबरोर फिटनेस प्रेक्टिस वगरे या गुष्टिन मुले थोड़ास आपन फिट रातो वन लास्ट क्वेस्टिन योगेश आरथात एक मुठा लेवल सा क्रिकेट तू खेल लाए आणी हे मैदान तुलासे वाट्टे की आता हे मैदान तुझा सड़ी खूप लगी है कारेंड माक्चा ठूड़ास दोन अफ सेंचुरीज वन फोड़ी वाट्यव रन्स मैन अफ्टो सीरीज आस मन एक थोड़े सड़ी तुझा अर्दश्य तक हुकला बड हाव डियू एक प्रॉपर ग्राउंड आहे आणि अशेग्राउंड कुप कमी बड़्टाद मनुं तुमाला चांगले फटके दाखरूणाची एक मुबास उद्धास्ते अशे मैदान अवर मेंद मंचे जवा ही टुरूना में डिक्लेर हो दिना तेवा माला इसली सोपनों पड़ाल लगता था अपप कि मी रंच करते हो गरे हो गरे तुम अपपते प्रतिक्षत पन उत्र जाओ शकता समाला वाट्ट तो थैंक्यू सो मच और कॉंग्रचुलेशन समित्र नहीं होते है योगेश्पवार मैन अफ दे मैच पैलात स्यामना सामना वी रिठरला है आणि काय कड़क शॉट मारले होते तब पुडिल सामना साथी आता आपन सज्ज होते है खेलनारे संगाई जीया 11 विक्रोली आणि दिपक 11 भंडोप आ सामना लगेश्प शुरू होते है तुमच्या कड़े घ्योँनियतो है कुठेज आउनका पहात्रा टनिस्क्रिकेट.इंच यूटूब चैनल विक्रोली पाउसली रबर बॉल क्रिकेट्स पर्दा. झाल को विक्रोली रबर टनिस्क्रोली अजया जीरे विक्रोली रबर यूटूब नीच उर्वप अजया खिते हैं। झाल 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 आनन्द झाल